गुड इवनिंग जी, आज हम बनाने जा रहे हैं Ras Malai और इसमें हम ऐड करेंगे डेढ़ लीटर दूध और इसको हम बॉयल होने के लिए छोड़ देंगे। और इसमें जो है वो हम चम्मच हिलाते रहेंगे और इसमें हम वन थर्ड कप जो है वो चीनी ऐड करेंगे जब दूध अच्छी तरह से बॉयल हो जाएगा। और उसके बाद इसमें वन फोर्थ इलायची पाउडर ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको टेन मिनट्स तक हमने लो फ्लेम पर बॉयल होने देना। उसके बाद उसकी जो बॉल्स हैं वो बनाने के लिए हम इसमें खुश्क दूध एक कप लेंगे और इसमें एक टेबल स्पून जो है वो हम बेकिंग पाउडर जो है वो ऐड करेंगे। लेवल चम्मच होगा और एक चम्मच जो है वो इसमें आटा ऐड करेंगे। सलमीना जो है वो एक टेबल स्पून ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह हम मिक्स कर लेंगे ताकि ये इक्वल फॉर्म में आ जाए। अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसको। इक्वल फॉर्म में लाने के बाद हम इसमें एक टेबल स्पून ऑयल ऐड कर रहे हैं ताकि जो इसकी कंसिस्टेंसी है वो स्मूथ रहे। और इसमें जो है वो हम एक एग जो है वो वो इसमें ऐड करेंगे। उससे पहले इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे ताकि इसमें ऑयल जो है वो अच्छी तरह ऐड हो जाए। उसके बाद जो एक अंडा है वो हम इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। और इसको तब तक हम मिक्स करते रहेंगे जब तक कि इसकी एक स्मूथ सी जो है वो डो नहीं बन जाती है। उसके बाद हम इसको अपने हाथों की मदद से अच्छी तरह गूंदेंगे ताकि इसमें किसी किस्म की कोई गुठली ना रहे और बिल्कुल स्मूथ सी डो बने। Because आप लोगों को पता है कि जो इसके अंदर जो हम लड्डू जो छोटे छोटे ऐड करते हैं वो बहुत स्मूथ होते हैं। इसको अच्छी तरह हम गूंद लेंगे और ये इस फॉर्म में आ जाएगा।
इस फॉर्म में आने के बाद इसको थोड़ी देर के लिए हम छोड़ेंगे और इसको बहुत छोटी सी अमाउंट में अपने हाथों में लेकर इसके छोटे छोटे हम बॉल्स बनाएंगे इस तरह जेंटली, ताकि इनमें जो है वो हवा ना भरी जाए। बहुत ज़ोर ज़ोर से हम इसको नहीं रोल अप करेंगे, बहुत जेंटल हाथों से हमने इसको करना है। एंड then finger tip की मदद से हमने इसमें छोटा सा होल्स बनाने के बाद इसको बॉइल्ड मिल्क में छोड़ देना है। एंड I hope so आप वीडियो एंजॉय कर रहे होंगे। सो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि मैं अच्छी अच्छी वीडियोस बना सकूं। और ये हम इसमें बॉल्स जो हमने बनाई हैं वो हम बॉयल मिल्क में जो है वो ऐड कर रहे हैं ताकि इनमें दूध जो है वो अच्छे से फिलअप हो जाए और एक अच्छा सा टेस्ट आए आपको। अब इसको हम कवर करेंगे और लो फ्लेम पे टेन मिनट्स के लिए इसको पकाएंगे। और आप ये देख रहे होंगे कि बॉल्स जो आहिस्ता आहिस्ता फूलना शुरू हो गए हैं। So we are just going to cover it and इसको मज़ीद फाइव मिनट्स के लिए हम लो फ्लेम पे कुक करेंगे। सो फाइव मिनट कंप्लीटेड। अब हम आपको दिखाते हैं कि ये किस तरह से बने हैं। इसको अच्छी तरह से हम क्लियर करेंगे और क्लियर करने के बाद दूध की कंसिस्टेंसी आपको नज़र आ रही है, बहुत ज़्यादा मतलब कि गाढ़ी हो चुकी हुई है। और जो हमने बॉल्स इसमें बना के ऐड किए थे वो भी बहुत ज़्यादा फूल चुके हैं। It's mean कि दूध का जो हमने बॉयल किया है, जो इसमें हमने ऐड किया है, वो काफ़ी अच्छी हद तक इसमें ऐड हो चुका है। सो अब हम इसको करने जा रहे हैं डिश आउट और आपको दिखाएंगे इसकी final look. So one by one हम इसको डिश आउट करेंगे ताकि ये टूटे नहीं। हम इसको दूध में से निकाल रहे हैं वन बाय वन ताकि ये टूटे नहीं। और I hope so आप मेरी वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे।
सो, आज मैंने सोचा कि आपके साथ ये वाली वीडियो शेयर करते हैं। सो, अब हमने फ्लेम में एक टेबल स्पून केवड़ा जो है वो ऐड किया है। और उसके बाद हमने जो इसको डिश आउट किया था वो सारा बॉइल्ड मिल्क जो है वो हमने वापस इस बाउल में ले आए हैं। So it's the final presentation. So I hope so कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, क्योंकि फ़ाइनल प्रेजेंटेशन किसी भी डिश के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है। जैसे कि कहा जाता है कि प्रेजेंटेशन जो है वो देखने वाले की भूख को बढ़ा देती है। टेस्ट से पहले आपको प्रेजेंटेशन जो है वो इम्प्रेस करती है। सो, ये ड्राई फ्रूट्स जो हैं जो हमने क्रश किए थे, we are garnishing it. So thank you so very much for watching the video. We are going to cover this and keeping in in the fridge, so in the morning you can enjoy. Thank you so very much and enjoy your evening. Allah Hafiz.